नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपके घरों में जो water tank होता है इसको भरने के लिए आपका जो मोटर होता है उसको आप बार-बार चालू और बंद करते हैं और आप छत पे जाके आपका जो water tank है उसको चेक भी करते हैं कि आपका जो टैंक है वो फुल हुआ है कि नहीं हुआ है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से इस water tank को automatically फिल कर सकते हैं, यानी कि ना तो आपको मोटर को चालू करना पड़ेगा, ना ही बार-बार जाके इस टैंक को चेक करना है कि आपका जो टैंक है वो फुल है कि खाली है। दोस्तों, यहाँ पे जो आपका water tank है, यदि आप इसको automatically कंट्रोल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको यूज़ करना पड़ेगा water level controller, ठीक है। तो दोस्तों, इसी water level controller के द्वारा हम इस मोटर को चालू और बंद करेंगे। साथ ही साथ में ये जो हमारा water level controller है ये भी बताएगा कि आपका जो टैंक है वो कितना परसेंट भरा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप इंडिकेशन लैंप देख रहे होंगे, ये जी वन, बी वन और मोटर ऑन। जब आपका मोटर ऑन होगा तो ये वाला जो ग्रीन इंडिकेशन लैंप है ये ग्लो करेगा, और यदि आपका टैंक लो है तो आपका ये जी वन वाला इंडिकेशन लैंप ग्लो करेगा, और यदि आपका जो टैंक है वो यदि फुल है तो उस कंडीशन में आपका जो ये वाला इंडिकेशन लैंप है यानी कि बी वन ये ग्लो करेगा। तो चलिए दोस्तों, हम सीखते हैं कि किस प्रकार से हम इस water level controller को कनेक्शन करेंगे मोटर के साथ में। दोस्तों, मार्केट में एक प्रकार का स्विच और आता है जिसके द्वारा हम इस मोटर को चालू और बंद कर सकते हैं, यानी कि यदि हमारा टैंक जो है उसका water level कम हो जाए तो हमारा जो मोटर है वो स्टार्ट हो जाएगी, और यदि हमारा जो टैंक का water level है वो फुल हो जाए तो हमारा मोटर automatically बंद हो जाएगी। उस स्विच का नाम दोस्तों फ्लोट स्विच होता है। दोस्तों, फ्लोट स्विच के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, यदि आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां पे आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा water level controller है इसका वायरिंग बहुत ही ईजी होता है, बस आप इस वीडियो को अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा मोटर है वो बहुत कम रेटिंग वाली, यानी कि इसका जो एम्पियर रेटिंग है वो पाँच एम्पियर छः एम्पियर इस टाइप से, इसीलिए हम केवल यहाँ पे प्लग टॉप का इस्तेमाल कर रहे हैं इस मोटर को चालू और बंद करने के लिए। यदि आपका जो मोटर है वो ज़्यादा करंट लेती है तो वहाँ पे आपको स्टार्टर के साथ में water level controller का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो ये जो हमारा प्लग टॉप है इसका जो दाहिना पिन है यानी कि ये वाले पिन, इस पिन से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं, और जो हमारा water level controller है इसका जो ये बीच वाली टर्मिनल है यानी कि ये वाली, इस टर्मिनल पे हम फेज सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे लिखा भी हुआ है इनपुट और यहाँ पे पी लिखा हुआ है, यानी कि ये जो हमारा प्लग टॉप है इसका जो दाहिना पिन होता है इस पिन से जो वायर जाएगी उसको हमें इस पिन के साथ कनेक्शन करना होता है, यानी कि इस टर्मिनल के साथ कनेक्शन करना होता है। उसके बाद में ये जो हमारा प्लग टॉप है इसका जो लेफ्ट साइड वाली पिन है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको ले जाके ये तीसरे नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे। तीसरा नंबर टर्मिनल हमारा न्यूट्रल के लिए होता है। अब यहाँ पर हमारा जो water level controller था इसको इनपुट पावर सप्लाई मिल गया।
अब यहाँ से हमें क्या करना है, मोटर को पावर सप्लाई देना है। तो मोटर को पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा दूसरा नंबर का टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके मोटर को फेज सप्लाई दे देंगे। उसके बाद में ये जो हमारा पहला टर्मिनल होता है ये हमारा न्यूट्रल सप्लाई के लिए होता है, तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो मोटर है उसको न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पर हमारा जो water tank है इसको water level को भी कंट्रोल करना है। तो यहाँ पे दोस्तों एक चीज देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा water level है उसको सेंस करने के लिए एक sensor आता है जिसको हम कहते हैं water level sensor. इसको क्या करना होता है, आपके tank के अंदर में रखना होता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना होता है कि ये जो आपका रेड वाली sensor है इसको आपको ये आर वन के साथ कनेक्ट करना होता है, यानी कि यहाँ से कनेक्ट करके लेके जाओगे और जो आपका water tank है इसके सबसे नीचे वाले पार्ट में आपको इस sensor को रखना होता है, ठीक है, यानी कि इसको सबसे नीचे में पहुंचा देंगे। ये जो हमारा sensor होता है ये हमारा कॉमन वायर होता है। अब ये जो हमारा ग्रीन कलर वाली sensor है इसको हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा जी वन वाली टर्मिनल है यानी कि ये वाली, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और इसको ले जाके हमारा जो water tank है इसके नीचे में कनेक्ट कर देंगे, यानी कि ये जो हमारा रेड वाली sensor है इसके थोड़ा सा ऊपर में इस ग्रीन वाले sensor को हम कनेक्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा ग्रीन वाला sensor ये हमें बताएगा कि आपका जो water level है वो कम हो गया है, ठीक है। उसके बाद में ये जो आपका ब्लैक वाली sensor है इसको हम क्या करेंगे, बी वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट करेंगे, यानी कि यहाँ से कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो आपका water tank है इसके ऊपर वाले हिस्से में कनेक्ट करेंगे, यानी कि आपका जो water tank है वो फुल हो जाए उस कंडीशन को दिखाने के लिए हम ब्लैक वाले sensor का उपयोग करें, इसीलिए हम इसको ऊपर में रखेंगे। तो यहाँ पे जो आपका कनेक्शन था water level controller का वो कंप्लीट हो गया। अब ये जो आपका water level controller है इसमें एक स्विच भी लगाया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ऑटो, मैनुअल और ऑफ। दोस्तों ये जो आपका ऑटो मैनुअल स्विच है इसको यदि आप ऑटो में रखते हैं तो आपका जो sensor है ये आपके मोटर को चालू और बंद करेगा, और यदि आप इसको मैनुअल में कर देते हैं तो डायरेक्टली मोटर चालू हो जाएगी। यहाँ पे जो आपका sensor है वो मैनुअल कंडीशन में काम नहीं करता है। ये जो हमारा sensor है वो ऑटो पोजीशन पे केवल काम करता है। उसके बाद में यहाँ पे एक ऑफ पोजीशन भी है, यदि आप इस स्विच को ऑफ पोजीशन पे रख देते हैं तो आपका जो पावर सप्लाई है वो बंद हो जाएगा, यानी कि आपका मोटर चालू नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो I hope कि दोस्तों यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि आप किस प्रकार से water level controller का कनेक्शन करते हैं। दोस्तों यदि आपके घर में इस्तेमाल किया जाने वाला मोटर बड़ा है और आप उसको स्टार्टर के द्वारा कंट्रोल करते हैं, यानी कि स्टार्टर के द्वारा चालू और बंद करते हैं, तो वहां पे आप किस प्रकार से water level controller का उपयोग करेंगे यदि आप जानना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए उस टॉपिक पे भी वीडियो बना दूंगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।